Hello friends, welcome to FSC. UP PCS J mains के एग्जामिनेशन ख़त्म हो गए हैं और I hope आपने क्वेश्चन पेपर्स चेकआउट कर लिए होंगे। इस वीडियो में हम जीएस पेपर की एनालिसिस करेंगे। इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि क्या ये पेपर एक्चुअल में कठिन था या 2023 के हिसाब से एक नॉर्मल पेपर था। और ये हमें डिफ़िकल्ट इसलिए लग रहा है क्योंकि हम इसे 2018 की लाइन पे एक्सपेक्ट कर रहे थे, क्योंकि बाकी एग्जामिनेशंस आप देखिए, चाहे वो यूपीएससी हो चाहे पीसीएस हो, 2018 से लेकर 2023 तक वो काफ़ी ग्रो कर चुके हैं। लेकिन हमारे पास रिसेंट में कोई एग्जामिनेशन नहीं है इस ग्रोथ को चेक करने का हमारे पेपर के लिए, जो कि UP PCS J है। यही सेम चीज़ हुई थी जब प्रीलिम्स हुआ था। प्रीलिम्स में इतनी हाई कट ऑफ गई इसलिए गई क्योंकि हमें पता ही नहीं चला कि कंपटीशन कितना बढ़ गया है। सेम उसी तरह से अभी भी हमारे पास कोई रिसेंट बेस ईयर नहीं है जहाँ से हम ये जज कर सकें कि पेपर डिफ़िकल्ट था या 2023 के हिसाब से एक नॉर्मल पेपर था बाकी नेशंस को देखते हुए। लेकिन उससे पहले आइए कुछ बेसिक ट्रेंड्स देख लेते हैं इस बार का जो मेंस का पेपर हुआ है जनरल स्टडीज़ का। सबसे पहले अगर आप देखें तो जो ब्रॉड डिवीजन है उसमें जीएस जो कि स्टैटिक जीके और करंट अफेयर्स है वो लगभग 150 मार्क्स का आया था और माइनर एक्ट जो है वो 50 मार्क्स का था। इसके अलावा आप देखिए कि जो वेटेज है वो स्टैटिक जीके का इन्होंने इस बार बढ़ा दिया है। माइनर एक्ट्स को प्रीलिम्स की तरह ट्रीट नहीं किया गया है और इस बार अच्छे खासे क्वेश्चन आए, almost one fourth of the paper minor act से था। सेंसस और दूसरे जैसे रिडंडेंट टॉपिक से उनको हटा दिया इस बार। करंट अफेयर्स ना बहुत थीमेटिक थी, मतलब इसको मैं अभी डिटेल में आगे बात करूंगा। फिर बात आती है कि देखिए कुछ क्वेश्चंस तो ऐसे ज़रूर होंगे जो किसी को नहीं आएगा। हाँ, जैसे करेंसी डिपॉजिट रेशियो और रिजर्व डिपॉजिट रेशियो, ये थोड़े डिफिकल्ट क्वेश्चंस हैं। ये मुझे लगता है कि किसी को आता होगा तो एक्सीडेंटल रीडिंग से आता होगा, लेकिन कोई इस तरह के क्वेश्चंस फॉर्मली प्रिपेयर नहीं करता है जुडिशरी जैसे एग्जामिनेशन के लिए। और अगर हम ओवरऑल पूरे जीएस के पेपर को ब्रॉडली डिवाइड कर दें तो इसमें तीन सेक्शंस हैं। क्या सेक्शन है? एक तो स्टैटिक जीके है, दूसरा करंट अफेयर्स है और तीसरा माइनर एक्ट्स है। स्टैटिक में जो सब्जेक्ट्स हैं वो कौन-कौन से हैं? हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, इकोनॉमी है, साइंस और एनवायरनमेंट है। करंट अफेयर्स है और तीसरा सेक्शन जो है माइनर एक्ट्स है। ये, ये तीनों सेक्शंस मिला करके ओवरऑल पेपर वन जो है जीएस का वो कॉन्स्टिट्यूट करता है। हम बात करते हैं हाइपोथेटिकली अगर हमें ये पेपर देना होता तो हमें कौन से सोर्सेज रेफर करने चाहिए थे, मतलब जो सिंपल सोर्सेज हैं जिनको पढ़ के हम इस पेपर को ईजिली हैंडल कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए पॉलिटी। पॉलिटी कितने नंबर की आई? लगभग 20 मार्क्स की आई। पॉलिटी अगर आप लक्ष्मीकांत पढ़ रहे होते हैं तो आराम से चारों क्वेश्चन हो जाते। इनफैक्ट इस बार की पॉलिटी इतनी ईजी थी कि लूसेंट से भी हो जाती, तो इसका लेवल काफ़ी ईजी था। हिस्ट्री में ये भी 20 मार्क्स का आया। इसमें अगर आप ओल्ड एनसीईआरटी पढ़ रहे होते या एक दिशा पब्लिकेशन की एनसीईआरटी डाइजेस्ट आ रही थी कुछ लोगों को लग रहा होगा कि वुमेन इन संगम एज बहुत ही अनकन्वेंशनल सा टॉपिक है, ये हमसे कैसे एक्सपेक्ट किया जा सकता है। लेकिन जिन लोगों ने नॉर्मल स्टैंडर्ड एनसीईआरटी बुक्स पढ़ी होगी या कोई भी स्टैंडर्ड बुक रेफर की होगी, उनके लिए वुमेन इन संगम एज बहुत ही एक नॉर्मल सा टॉपिक है, क्योंकि संगम एज एंशिएंट इंडिया का पार्ट है और मोस्टली ज़्यादातर लोग एंशिएंट और मेडिवल को फोकस ही नहीं कर रहे थे। लेकिन मैंने अपने स्टूडेंट से कहा था कि सिर्फ मॉडर्न के भरोसे मत रहिए, एंशिएंट और मेडिवल ज़रूर एक बार एनसीईआरटी से रीड कर लीजिएगा, क्योंकि पिछली बार अगर पेपर में नहीं आया एंशिएंट एंड मेडिवल तो ज़रूरी नहीं है कि कभी नहीं आएगा, क्योंकि सिलेबस में तो मेंशन्ड है ही और ये 2015 में आया ही था। पिछले एक दो साल नहीं आया तो लोगों को लगने लगा कि एंशिएंट और मेडिवल आता ही नहीं है, लेकिन जो सिलेबस में वो आएगा। इसके बाद तीसरी चीज़ आती है ज्योग्राफी, ये भी 20 मार्क्स का आया। ज्योग्राफी के लिए देखिए मैंने दो बुक्स बताई थी, एक तो फंडामेंटल्स ऑफ फिजिकल ज्योग्राफी और इंडिया फिजिकल एनवायरनमेंट। अगर ये दोनों बुक्स आपने क्लास इलेवन ट्वेल्थ की, सिर्फ ये फिजिकल ज्योग्राफी की, ह्यूमन ज्योग्राफी नहीं, सिर्फ ये दोनों बुक्स कर ली तो आप ज्योग्राफी हमेशा मेंस में टैकल कर लेंगे। और ज्योग्राफी थोड़ी प्रेडिक्टेबल रहती है, एक क्वेश्चन क्लाइमेट पे आना है और एक डिजास्टर पे आना है, उसके अलावा एक दो क्वेश्चन के साथ वो एक्सपेरिमेंट करते हैं। तो आप देख सकते हैं इस बार का भी पेपर या पिछली बार का भी पेपर, इसमें एक क्लाइमेट का क्वेश्चन ज़रूर रहेगा, जैसे इस बार विंटर रेनफॉल था और, और लैंडस्लाइड था डिजास्टर में, ऐसे हर बार रहता है। तो ओवरऑल ज्योग्राफी का लेवल क्या है, ईजी लेवल था। अब बात आती है इकोनॉमिक्स की। इकोनॉमिक्स कैटेगोरिकली सिर्फ 15 मार्क्स की थी और ये टोटली करंट अफेयर्स बेस्ड थी। इसका डिफिकल्टी लेवल थोड़ा हार्ड था और इसमें जो सिर्फ ग्लोबलाइजेशन वाला टॉपिक था वो थोड़ा ईजी था। फिर आती है साइंस एंड टेक की बात। इसमें भी देखिए ये 20 मार्क्स का आया था और करंट अफेयर्स बेस्ड ये भी था और इसका भी लेवल समवॉट डिफिकल्ट था। इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट 10 मार्क्स की आई। इन्वायरमेंट को बहुत ही एक अलग से सेक्शन नहीं बनाया। मैंने देखा कि एक क्वेश्चन करंट अफेयर्स में आ गया और एक क्वेश्चन इकोनॉमिक्स वाले सेक्शन में आ गया। दो जो एनवायरनमेंट के डायरेक्ट क्वेश्चंस थे वो कौन से थे, एक तो ग्रीन क्लाइमेट फंड और दूसरा सस्टेनेबल गोल 16, जो कि बहुत ही डायरेक्ट क्वेश्चन था। अब बात करते हैं जो टिपिकल करंट अफेयर्स है, जो कि प्योरली हम करंट अफेयर्स कह सकते हैं। वो देखिए लॉन्ग आंसर में मुझे सिर्फ 15 मार्क्स का direct current affairs oriented question दिखा और 35 नंबर का शॉर्ट और ऑब्जेक्टिव टाइप में दिखा, जैसे प्लेसेस हो गया, पीपल हो गया, ऑथर्स हो गया, अवार्ड्स हो गया और एब्रीविएशंस हो गया। तो ओवरऑल ये मुश्किल से 50 मार्क्स का था, जिसको हम टिपिकल करंट अफेयर्स कहेंगे, जो पहले डोमिनेट किया करता था और 80-100 नंबर का आता था। इसको अगर करना होता तो सबसे सीधा और सरल तरीका यही था कि आप मंथली मैगज़ीन हर महीने खरीद के पढ़ते रहते और जब एग्जामिनेशन आता तो कोई भी एक अच्छी वन ईयरली मैगज़ीन ले करके उसको आप सप्लीमेंट कर देते अपने मंथली मैगज़ीन्स के साथ। इससे आपका करंट अफेयर्स ईजिली कवर हो जाता।
और देखिए, हर न्यूज़ पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं होता मंथली मैगजीन में या अर्ली मैगजीन में, जो सिर्फ आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जैसे पीसीएस जे के लिए कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो उसके लिए रेलेवेंट है, यूपीएससी के लिए कुछ अलग न्यूज़ रेलेवेंट है, पीसीएस के लिए कुछ अलग न्यूज़ रेलेवेंट है। तो UP PCS J के लिए जिस तरह का नेचर ऑफ क्वेश्चंस फ्रेम होता है उस तरह की न्यूज़ हमें फोकस करनी चाहिए। और ये हमें आइडिया कैसे मिलेगा कि क्या इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जामिनेशन के लिए, वो आप पी वाई क्यूज़ ही से पता कर सकते हैं। तो आपको एक तरह से नेचर पता चल जाएगा। और थोड़ा बहुत जो हिंट है आप यूपी पीसीएस से ले सकते हैं, क्योंकि यूपी पीसीएस जे और यूपी पीसीएस की जो जीएस है समवॉट थोड़ी सिमिलर है। तो अगर इसको और सिंप्लीफाई करें तो ऐसे हम देख सकते हैं कि अगर हम इसका फर्दर सिंप्लीफिकेशन करें तो जो प्योर स्टैटिक जीके है ना, जो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, वो वो साठ से सत्तर नंबर का आया। माइनर एक्ट्स जो थे वो लगभग पचास मार्क्स के आए। और जो करंट अफेयर्स है, जिसको हम प्योर टिपिकल करंट अफेयर्स कहते हैं, वो सिर्फ पचास से साठ नंबर का था। दो सौ में से सिर्फ पचास से साठ नंबर जो टिपिकल हम करंट अफेयर मैगजीन से या नोट से पढ़ते हैं, सिर्फ उतने से आया। फिर इसके बाद आता है ये जो static GK disguised in current affairs, ये चालीस से पैंतालीस मार्क्स का है और ये बहुत क्रूशियल था क्योंकि इसी ने जो डिफ़िकल्ट एक फ्लेवर था ना इस पेपर को वो दिया। ये कौन से टॉपिक्स हैं? ये वो टॉपिक्स हैं जो स्टैटिक जीके का भी पार्ट है और ये करंट अफेयर्स का भी पार्ट है। जैसे सेबी वाला क्वेश्चन, ग्रीन क्लाइमेट फंड वाला क्वेश्चन, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स वाला फंक्शन, ये क्वेश्चंस आप देखेंगे कि स्टैटिक जीके में भी मिलेगा और इनके साथ कुछ ना कुछ अपडेशन होता रहता है करंट अफेयर्स में भी। तो आपको इनसे लेकर के हमेशा अप टू डेट भी रहना पड़ेगा। तो अगर आप ध्यान से देखें तो आप अगर कोई टेक्स्ट बुक पढ़ेंगे तो उसमें ये स्टैटिक पोर्शन में भी मिलेगा, लेकिन आप न्यूज़पेपर देखेंगे तो उसमें भी ये हमेशा ना एक नॉर्मल टर्मिनोलॉजी का पार्ट रहेंगे। तो ऐसे क्वेश्चंस जो थे ये चालीस से पैंतालीस मार्क्स के आए थे और इसमें आपको अप टू डेट रहना पड़ेगा। और ये क्वेश्चंस वही थे जिन्होंने इस पेपर को एक डिफ़िकल्ट फ्लेवर दिया। अब इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे हैंडल करना है, तो एक चीज़ कह सकते हैं रीडिंग बिटवीन द लाइंस के। जब भी आप करंट अफेयर्स पढ़ें और इसमें स्टैटिक जीके का कोई टॉपिक आपको दिखे और करंट के फॉर्म में, तो उस चीज़ को ज़रूर नोट डाउन करें और उसको ज़रूर इसके ऊपर नोट्स बना के उसको प्रिपेयर कर लें, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस के पूछे जाने की टेंडेंसीज ज़्यादा होती हैं। अब बात आती है कि इस बार के पेपर से हमें क्या सीख मिली। सबसे पहले ये कि जो स्टैटिक जीके है ना, उसको लास्ट मोमेंट के लिए मत छोड़िए, क्योंकि ये बहुत स्कोरिंग और ईजी है। रफली आपको दो महीने लगेगा और आप इस चीज़ को ख़त्म कर सकते हैं। और एक बार ख़त्म हो गया तो जितने भी एग्जामिनेशन आने वाले हैं फ्यूचर में, अपार्ट स्टेट की जो जीएस है ना, वो आपके लिए कमांड में आ चुकी होगी। तो एक बार डन एंड डस्टेड कर दीजिए, क्यों लास्ट मोमेंट के लिए छोड़ना है। दूसरी चीज़, अगर आप डेली करंट अफेयर्स नहीं पढ़ सकते हैं तो एटलीस्ट मंथली बेसिस पे पढ़िए, लास्ट टाइम में पाइल अप मत करिए। देखिए, क्योंकि दूसरे एग्जामिनेशंस के जो स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो पीसीएस हो चाहे यूपीएससी है, वो एक करंट अफेयर्स उनके पढ़ने की हैबिट है और आपने प्रीलिम्स में भी देख लिया और मेंस में भी देख लिया, ठीक है, कि करंट अफेयर्स कितना क्रूशियल है। तो होनी चाहिए कि आप करंट अफेयर्स रेगुलरली पढ़ रहे हैं, डेली नहीं पढ़ पा रहे हैं तो मंथली पढ़िए, मैगजीन के थ्रू पढ़िए, लेकिन पढ़िए।
और आखिरी में सबसे क्रूशियल ये है कि अगर आपने इस तरह से जीएस को पढ़ा, इस तरह से वाइड रेंज में अगर आपने जीएस को पढ़ लिया तो आपकी प्रीलिम्स के लिए भी जीएस कंप्लीट हो जाएगी। अब दिमाग में ये ख्याल आएगा कि लेकिन प्रीलिम्स की जीएस कहाँ से पूछता है, ये तो समझ में ही नहीं आता है। उसके लिए मैं आपसे कहूँगा कि आप यूपीएससी का पेपर देखिए, ये यूपीपीसीएस का पेपर देखिए। प्रीलिम्स कभी भी आप सिर्फ नॉलेज के बेसिस पे नहीं निकाल सकते हैं। प्रीलिम्स को निकालने के लिए कॉम्बिनेशन चाहिए होता है, एक तो आपको नॉलेज का, दूसरा टेक्निक का। नॉलेज जो आप पढ़ रहे हैं जहाँ पे आपकी बेसिक स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, और टेक्निक जैसे एलिमिनेशन मेथड, कॉमन सेंस, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करके ऑप्शंस एलिमिनेट करना, थोड़ा रिस्क लेना और जितना आता है उससे ज़्यादा कुछ क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करके उनमें एजुकेटेड गेस लगाना, इन दोनों का कॉम्बिनेशन जब तक आप नहीं करेंगे एटलीस्ट जीएस में आप एक अच्छा स्कोर नहीं ला सकते। वीडियो पसंद आया होगा। Thank you, it was a pleasure talking to you.